हेलो तो एब्रीवन आज हम पढ़ने जा रहे हैं Demand- मांग Market demand Bajar маang Demand of Hudson मांग फलन LAW OF kijken मांग कानेयम Demand कर मांग वक्र Normal and inferior words Saamagne और निमनिस्ब्रईटर Substitutes and Compliments Sthanaapan तथा पूरक थो च्णिया सुनु सकते हैं Demand Maang The quantity of a commodity that consumer is willing to buy तो मानिए कि आप एक उपभोगता है और आप मार्केट में गये आप विश कर रहे हैं कोई समागवी वस्तु देख रहे हैं तो आप विश कर रहे हैं कि यह वस्तु मेरे पास होनी चाहिए तो यहाँ पर क्या हो गई यहाँ पर आपकी विलिंगनेस हो गई उस वस्तु के लिए वो वस्तु खरीदने के लिए तो एक तो आपके पास विलिंगनेस होनी चाहिए मतलब किसी भी वस्तु के लिए सबसे पहले आपकी पास विलिंगनेस होनी चाहिए कि आप वो वस्तु को को खरीदें दूसरी चीज़ यह है कि able to afford मानिये की willingness आपके पास है लेकिन आपके पास पैसे नहीं है कि उस वस्तु को आप खरीद सके तो आपके पास willingness के साथ साथ आपके पास ability to afford भी होना चाहिए मतलब आप उस वस्तु पर व्याय कर सके व्याय करने की आपके पास शंता हो चाहिए given prices of goods and consumers tastes and preferences और prices of goods हमें पता होनी चाहिए और consumers की tastes और preferences उसकी पता होनी चाहिए तब ही हम उसको demand कह सकते हैं उस वस्तु के लिए demand कह सकते हैं मानिए कि आपको fruits खाना है आप market गए आप जब market में जाते हैं तो तरह तरह के fruits देखते हैं आप सब कादाम पूछते हैं आपके पास रुपे होते हैं मानिए कि आपके पास 100 रुपे हैं तो आप ये सूचते हैं कि 100 रुपे में कौन कौन सी fruits आ जाएगी आप fruits और पैसों क पर मांग करते हैं मतलब उस्वस्तु की मांग करते हैं यानि कि आप डिमांड करते हैं Market Demand, Bajar Bank Market Demand for a good at a particular price is the total demand of all consumers taken together तो जैसे individual demand होता है तो वो एक वेक्ति का demand होता है लेकिन market demand क्या होता है मानिए कि market में हम लोग suppose करते हैं कि 5 consumers है ठीक है और जो पहला जो वेक्ति है उसका माल लीजे कि demand हो गया D1 तूसरे वेक्ति का demand हुआ D2, तूसरे वेक्ति का demand हुआ D3, चौथे वेक्ति का demand हुआ D4 और पांचमे वेक्ति का demand हुआ D5 तो ये all together ये जो market demand है वो क्या हो जाएगा DM यानि कि DM जो है ये पांचों वेक्ति के demand है तो market demand क्या होता है is the total demand of all consumers, ठीक है market में जितने भी consumers है उन सारे consumers का total demand demand function, मांग फलंग, किसी वस्तु की मांग और उसे प्रभावित करने वाले कारकों के माद्य फलनात्मक संबाद है तो एक equation होता है जिसमें x का demand और उसके functions होते हैं कि x का जो demand है वो कीन कीन चीजों पर निर्वर करता है जैसे कि हम लोग यहाँ पर देखते हैं कि यह dx है यानि कि dx का मतलब हुआ कि demand of x एक जो है यह function है, px है price of x pr है price of related commodities related goods या commodities y जो है यह हो गया income जो consumer होता है consumer का income t हो गया taste और वो हो गया other things यानि कि इन गया लावा भी बहुत सारी और चीजे हो सकती है तो demand of x जो है x से वस्तु की demand किन किन चीजों पर निर्वर करती है price of x ठीक है कि x वस्तु की price कितनी है price of art, price of art means related goods दोसे वस्तु की कीमत कैसी है, क्या वो substitutes है या फिर वो compliments है उसके बंद y है, y consumer का जो income है उस पर भी depend करता है demand of x, t taste, taste मतलब consumer के taste पर भी depend करता है और o, मतलब ये सारी जो चीजे है, वो बहुत सारी ऐसी चीजे हो सकती है जिसे हम अभी उनके बारे में नहीं सोच सकते हैं, वो situation पर depend करती है law of demand, maang का नियम, law of demand states that other things being equal, there is a negative relation between demand for a commodity and its price तो law of demand क्या बदाता है, other things being equal, other things में क्या हो गया जैसे कि consumer का जो income है, उसका taste है और जो और सारी चीजे है, जैसे कि price of related things वो सारी constant होनी चाहिए, ठीक है, उनमें कोई बदलाव नहीं होनी चाहिए then there is a negative relation, ठीक है, यहाँ पे negative relation है, किसके बीच में demand for a commodity and its price ठीक है, तो किसी भी वस्तु का demand और उसके price में negative relation होता है जैसे कि जब price, जब increase होता है, हम देखते हैं किसी वस्तु का अगर price increase होता है तो क्या होता है कि उसका demand जो है वो क्या होता है fall होता है और किसी वस्तु का price अगर decrease होता है तो उसका demand जो है वो क्या होता है rise होता है तो यह negative relation दिखाता है वही हम लोग demand कर में भी देखते हैं यहाँ पे हम लोग देखते हैं इधर हम लोग ने price लिया है और इधर quantity लिया है यह X-axis और एक Y-axis और यहाँ पे जब प्राइस जब यहाँ तक रहता है तो क्या होता है कि quantity demanded जो है वो यहाँ तक होता है जैसे ही price इसका गिरता है वैसे ही हम लोग क्या देखते हैं इसका quantity demanded इसका increase हो जाता है तो यह जो demand curve है यह left to right decline रहता है normal goods and inferior goods समाने और नीमने स्थरिय बस्तुए the quantity of a good that a consumer chooses increases as the consumer's income increases and decreases as the consumer's income decreases such goods are called normal goods तो जो समाने जो बस्तुए होती है जो normal goods जो होते हैं वो consumer के income के साथ अगर consumer का income increase हो रहा है तो उसका demand भी increase होगा और consumer का अगर income decrease हो रहा है तो उसका demand भी decrease होगा तो यहाँ पे एक positive relation होता है एक positive relation होता है दोनों में जैसे कि अगर consumer जो है उसका अगर income increase होगा तो डिमांड जो है normal goods का वो क्या होगा वो भी increase होगा और अगर consumer का income अगर decrease होता है तो डिमांड भी क्या होगा decrease होगा तो यहाँ पे हमेशा positive relation रहता है और हम लोग inferior goods के बारे में देख रहे हैं there are some goods the demand for wage move in the opposite direction of the income of the consumer such goods are called inferior goods जो निमने स्टरिये जो वस्तुय होते है तो बहुगता का income जो है जब वो increase होता है तो demand जो है वो increase होता है inferior goods का और बहुगता का income जब decrease होता है तो inferior goods का demand decrease होता है तो ऐसी बहुत सारे वस्तु pizza जो है मालाएं कि अगर किसे की आइं बहुत ही कम है तो वह पुछ ь वस्तुयों को जैसे लेता है ठीक है पुछ वस्तुऊं का जब इंकम बढ़ता है तो वो अपने आपको बेटर मैसूस करने लगता है और वो उन साले बस्तुन को छोड़ देता है और वो जैसे कि गूर के बदले में अगर कोई चीनी गंजियूम करने लगेगा तो क्या होगा कि उसे वो से क्या कहा जाएगा गूर को क्या कहा जाएगा यहाँ पर इंफ्रियर गूर्स कहा जाएगा ठीक है और चीनी को क्या कहा जाएगा सुप्रियर गूर्स कहा जाएगा और कंजियूमर का जैसे इंकम बढ़ेगा तो वो गूर को छोड़ देगा और चीनी पर सिफ्ट करेगा सब्स्टिट्योट्स एंड कम्प्लिमेट्स स्थानापन तथा पूरग वोड्स वेच अनौट कंजियूट्स तो वो वस्तुएं जो एक साथ हम नहीं लेते हैं जैसे कि मानिय कि अगर टी के बदले हमें अगर कॉफी दिया जाए तो हमें उससे ज्यादा फर्क है नहीं कहते हैं मतलब इसके बदले में हम यह भी वे सकते हैं वोड्स वीच और कंजियूग टुगेदर और कॉर्ड कम्प्लिमेट्स तो जो वस्तुएं हम एक साथ लेते हैं जैसे कि अगर हम चाय बनाएंगे तो उसमें चीनी की जरूरत पड़ेगी अगर हम सूज पहनेंगे तो एक के बिना दूसरी नहीं चल सकती है ठीक है तो इसलिए इसे काम्प्लिमेंट्स कहा जाता है यानि की पूरक कहा जाता है पाट वन टू और त्री का लिंक नीचो डिस्क्यूप्सन में दिया गया है सब्सक्राइब कीजिए मेरी चैनल को और प्रेस कीजिए बेल आइकन को कि दाना झाल एक लिंक, जास्तविए देखा जाटब समझ कीजिएग कीजिए लिए खाटब सम्गर प्रेस काम्प्सन देंक कर दें ऑटेंग कीजिए बेल्सक्राइब कीजिए ओक